जय Hind friends, once again you are welcome to Mission Air Force. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में जैसा कि आप सभी जानते हो कि ये हमारा वोकेब सीरीज का एट नंबर वीडियो है और इसमें हम वोकेब के टोटल टेन क्वेश्चंस जो कि आपके synonyms, antonyms, idiom, idiom तथा करेक्टली स्पेल्ड वर्ड व one word substitution के क्वेश्चंस हैं। तो आउट ऑफ टेन आप कितना स्कोर कर पाते हो ये भी comment बॉक्स में बताना और हाँ, वीडियो को शेयर भी जरूर कीजिएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है और यहाँ पे आप अपना आंसर चूज कीजिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है? A person going to other country in order to settle called, यानी एक ऐसा व्यक्ति जो जाता है किसी दूसरे देश में सेटल होने के लिए तो उसे क्या बोलेंगे? तो देखिए, ऐसे व्यक्ति को लिए बताने के लिए इमिग्रेंट यूज करते हैं, लेकिन ऑप्शन नंबर बी और सी दोनों में दिया है इमिग्रेंट, इनमें से कौन सा करेक्ट है? तो देखिए, इसके लिए जो यूज होगा वर्ड वो होगा ऑप्शन नंबर सी वाला इमिग्रेंट। जी हाँ दोस्तों, ये वाला यहाँ पे करेक्ट है। तो देखिए, ऑप्शन नंबर बी में और ऑप्शन नंबर सी में एक माइनर से यहाँ पे डिफरेंस है कि ये जो इमिग्रेंट है यानी कि आई से जो स्टार्ट होता है, इसका मतलब है कि दूसरे देश से अपने देश में आने वाला, उसको बोलते हैं इमिग्रेंट यानी कि प्रवासी। और ये जो इमिग्रेंट है इसका मतलब है अपने देश से दूसरे देश में जाके सेटल होने वाला यानी इमिग्रेंट। तो देखिए, ये आई से स्टार्ट होता है और ये ई से स्टार्ट होता है, तो इसे याद करने के लिए ई यानी कि एक्सपोर्ट, तो अपन एक्सपोर्ट कहाँ पे करेंगे? दूसरे देश में करेंगे। अपने यहाँ पे सामान, जो भी सामग्री है, जो भी वस्तु है, उसको बना के विदेश में एक्सपोर्ट करेंगे। तो एक्सपोर्ट यानी कि निर्यात करेंगे। तो इसलिए जहाँ पे ई से शुरू होगा इसका मतलब दूसरे देश में जाके बसना, ई इमिग्रेंट। और जहाँ पे आई यानी कि इंपोर्ट, तो हम क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं काफ़ी सारी चीज़ें दूसरी देशों से। तो इंपोर्ट यानी कि बाहर की चीज़ अंदर लाना, यानी कि अपने देश में कोई बाहर देश का व्यक्ति आके जब रहता है तो उसको बोलते हैं आई वाला इमिग्रेंट यानी कि इंपोर्ट। तो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट, इससे इन दोनों वर्ड्स को याद रखिए रिलेट करके। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया है अब्रोड यानी कि विदेश, फॉरेनर यानी कि विदेशी। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड है, a person who regards the whole world as his country, यानी एक ऐसा व्यक्ति जो मतलब सब, जो पूरा देश दुनिया है, पूरा जो वर्ल्ड है, उसको एक कंट्री की तरह, अपनी कंट्री की तरह देखता है। तो ऐसे व्यक्ति को बताने के लिए जो वर्ड यूज होता है वो है कॉस्मोपॉलिटन यानी कि विश्वमित्रीय। एक ऐसा व्यक्ति जो पूरे विश्व का मतलब मित्र की तरह व्यवहार करता है, सभी अपने देश की तरह सभी देशों को वो समझता है। तो ऐसे व्यक्ति को बताने के लिए यूज किया जाता है कॉस्मोपॉलिटन यानी कि विश्वमित्रीय।
ऑप्शन नंबर बी में है पैट्रियट यानी कि देशभक्त, यूनिवर्सल यानी कि सार्वभौमिक और नेशनलिस्ट यानी कि राष्ट्रवादी। तो देखते हैं next question. Question number third है और इसमें आपको यहाँ पे स्नोम यानी कि पर्यायवाची बताना है। सब्सिक्वेंट, सब्सिक्वेंट यानी होता है आगामी, सब्सिक्वेंट, कॉन्सिक्वेंट तथा फॉलोइंग यानी कि आगामी। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी में दिया है फॉलोइंग, जो कि करेक्ट यहाँ पे हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए में दिया है अर्लियर यानी कि पहले का, पूर्वकालिक, तो ये इसका एंटोम हो जाएगा अर्लियर। और ऑप्शन नंबर सी में दिया है सीरीज यानी कि क्रम। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर फोर है और यहाँ पे भी आपको स्नोम यानी कि पर्यायवाची मोस्ट सिमिलर वर्ड यहाँ पे आपको बताना है, लेथल। तो देखिए लेथल क्या होता है, लेथल होता है जानलेवा। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर बी में दिया है डेडली, इसका भी यही मतलब होता है घातक, जानलेवा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। ऑप्शन नंबर ए में दिया है स्लूजिस यानी कि सुस्त, लेजी। ऑप्शन नंबर सी में है स्मूथ, स्मूथ यानी कि चिकना। और ऑप्शन नंबर डी में है थ्रिफ्टी, थ्रिफ्टी होता है कंजूस, माइजर। तो देखते हैं next question. Question number five है और क्वेश्चन क्या है, a snake in the grass. यहाँ पे idiom फ्रेज आपको बतानी है। तो a snake in the grass ये होता है हिडन एनिमी यानी कि छुपा हुआ दुश्मन, a hidden enemy. Option number C यहाँ पे करेक्ट आंसर है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सिक्स है एड इंसल्ट टू इंजरी। तो इसका भी यहाँ पे आपको idiom फ्रेज बताना है, एड इंसल्ट टू इंजरी। तो देखिए आपने सुना होगा एड फ्यूल टू फायर यानी कि आग में घी डालना, लेकिन ये है एड इंसल्ट टू इंजरी यानी कि जले पे नमक छिड़कना। जी हाँ दोस्तों, यही है इसका मतलब। तो देखिए ऑप्शन नंबर किसमें दिया है, बी में दिया है टू इंसल्ट समवन ओपनली। तो ऑप्शन, ऑप्शन बी में है टू इंसल्ट समवन ओपनली यानी किसी को ओपन खुले तरीके से इंसल्ट करना। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे क्यों इसका करेक्ट आंसर नहीं है, made bad to worse situation for something यानी कि स्थिति को बद से बदतर कर देना। तो ये होगा क्या, एड फ्यूल टू फायर, वो इसके लिए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तो देखते हैं next question. Question number seven है और इसमें भी आपको यहाँ पे एंटोम बताना है यानी कि अपोजिट आपको बताना है। तो देखिए shallow, S H A double L O, shallow होता है छिछला यानी कि ऊपरी, छिछला ऊपरी सतही। तो यहाँ पे एंटोम यानी कि अपोजिट बताना है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे option number B profound. Profound होता है डीप यानी कि गहरा।
डीप होता है, गहरा होता है, प्रोफाउंड। ऑप्शन नंबर ए में दिया है सुपरफिशियल, इसका भी यही मतलब होता है जो कि सैलो का होता है। सुपरफिशियल सैलो का सिनोम है, यानी कि ऊपरी, सतही या छिछला। ऑप्शन नंबर सी में है काउंटरफिट, यानी कि नकली। जेनिथ होता है मतलब शिखर, ऊंचाई, अपोजी। तो ये वर्ड हम देख भी चुके हैं अपने इसी सीरीज में। तो देखिए shallow, S H A double L O W, shallow यानी कि छिछला, सतही, ऊपरी, इसका ही सिनोम है सुपरफिशियल। और एक इंपॉर्टेंट वर्ड और है cursory, C U R S O R Y, cursory. तो ये भी, इसका भी मतलब यही होता है सैलो या फिर सुपरफिशियल, कर्सरी, ऊपरी, सतही, छिछला। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो इसमें भी आपको यहाँ पे एंटोम बताना है आइडेंटिकल। तो आइडेंटिकल होता है समान, यानी कि एक जैसा दिखने वाला या फिर समान। तो आइडेंटिकल का यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर बी में दिया है रिसेंबल्स, यानी कि समान होना, तो ये इसका सिनोम हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे कोई भी वर्ड इसका एंटोम नहीं है, तो यहाँ पे सिनोम हो जाएगा resembles, option number B. Identity होती है पहचान, सेक्रेट होता है गुप्त, और हिडन होता है छुपा हुआ। तो ये इसका जो सिनोम होगा वो हो जाएगा आइडेंटिकल का रिसेंबल्स, यानी कि समान होना। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर नाइन है और इसमें पैरेलल की करेक्ट स्पेलिंग बतानी है। पैरेलल, तो देखिए P A R A double L E L, parallel यानी कि समानांतर, पैरेलल समानांतर, P A R A double L E L parallel. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर टेन है और इसमें भी आपको करेक्ट स्पेलिंग बतानी है रेफरी। रेफरी की आपको यहाँ पे करेक्ट स्पेलिंग बतानी है। तो R E F E R double E referee, option number C में दिया है R E F E R double E referee. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे टेन क्वेश्चंस। आपने कितना स्कोर किया comment में ज़रूर बताना, और प्लीज़ दोस्तों इस जो वीडियो है, सीरीज है, इसको शेयर भी किया कीजिए, क्योंकि ये सभी एग्जाम्स के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो के सभी एग्जाम्स के लिए ज़रूरी है जहाँ पे इंग्लिश पूछा जाता है। तो अब देखते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कॉमेडी का आपको यहाँ पे एंटोम यानी कि अपोजिट बताना था, और बिल्कुल सही आप सभी ने आंसर दिया जिन्होंने भी आंसर किया। तो देखिए कॉमेडी, कॉमेडी होता है सुखांत यानी कि अच्छा, तो यहाँ पे ट्रेजेडी हो जाएगा इसका एंटोम विपरीत। तो ऑप्शन नंबर बी में है डिकीज, डिकीज होती है मृत्यु यानी कि डेथ। ऑप्शन नंबर सी में है डिमाइज, डिमाइज भी होती है मृत्यु। ग्ली, ग्ली होती है खुशी यानी कि हैप्पीनेस। तो चलिए आज का जो आपके लिए क्वेश्चन है उसका आंसर आप सभी को comment बॉक्स में देना है।
आपके लिए क्वेश्चन है डिलिनक्वेंट। डिलिनक्वेंट की आपको यहाँ पे अपोजिट बताना है इन सभी ऑप्शंस में से कि क्या यहाँ पे करेक्ट आंसर है, नहीं आता है तो गूगल जो ट्रांसलेट है वहाँ पे जाके देखिए कि इसका क्या मतलब है। काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है डिलिनक्वेंट। तो चलिए दोस्तों, आई होप कि आप वीडियो को शेयर जरूर करोगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।